गाइज कुछ एग्जाम्पल्स मैं इससे रिलेटेड आपको बता देता हूँ जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, ठीक है। सब नहीं बट कुछ बता देता हूँ जिससे कि आपका ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर रहेगा, ठीक है, कि Redundancy Law या फिर रिडंडेंस लॉ भी कहते हैं या फिर Identity Law भी कहते हैं इनको। तो ये कैसे होता है उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ एक ये, ठीक है, पहले इसको देख लेते हैं, इसका डिसाइड करते हैं, मैं भी ये एक बता दूंगा, ठीक है, ये दोनों, ठीक है। तो इसको देखते हैं सबसे पहले, ये ए प्लस ज़ीरो, देखिए A plus zero equal to A क्यों है, A plus zero equal A क्यों है, ज़ीरो क्यों नहीं है। सो, इसको अगर आप देखें सर्किट के अनुसार, जैसे कि ए मान लीजिए कि इनपुट ये ए है, एक और इनपुट है ज़ीरो प्लस है तो ये और गेट होगा, हम लोग जानते हैं, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि और गेट में क्या होता है, ये और गेट है, और गेट में क्या होता है कि किसी एक में भी अगर ज़ीरो, सॉरी किसी एक में भी अगर वन है तो आउटपुट आपका वन आएगा, तो किसी एक में भी अगर ए है तो आउटपुट आपका ए होगा, इसीलिए यहाँ ए लिखा गया। उसी तरीके से अगर इसको लें, इसको ए इनपुट एक ए हो गया, एक आपका ज़ीरो हो गया, ठीक है, ये एंड गेट है, ठीक है। अभी एंड गेट में क्या रूल है, एंड गेट में रूल ये है कि दोनों वन है, दोनों अगर इनपुट आपका वन होगा तभी आपका आउटपुट वन होगा, अगर दोनों में से कोई एक भी ज़ीरो हो गया तो आपका आउटपुट ज़ीरो हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ ए डॉट ज़ीरो यानी कि A and zero equal zero है, ठीक है। उसी तरीके से अगर इसको देखें, ठीक है, ए प्लस ए, तो ए ये आउटपुट हो गया और ए यहाँ पे आउटपुट है, मान लीजिए ऐसे ही देख लेते हैं, ठीक है। सो इस केस में ये क्या है, प्लस है, मतलब ये और गेट से है, ठीक है, और गेट से हम लोग जानते हैं कि अगर वन वन दोनों में होता होगा तो यहाँ वन आएगा, यानी कि ए ए दोनों में है तो आपका आउटपुट ए आएगा, इसीलिए यहाँ ए प्लस ए इक्वल लिखा गया है ए। उसी तरीके से एंड गेट की अगर बात करें तो इसमें भी वही है, अगर ए ए है इसको एंड गेट में रखते हैं, ये एंड गेट में मैंने रखा तो आउटपुट आपका ए ही आएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों वन है तो आउटपुट वन आएगा। ओके, तो हम लोगों ने ये भी देखा और ये भी देखा, और बस इतना ही होप कि बाकी सब आप लोग कर लेंगे। यहाँ कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है, ये सब कॉम्प्लीमेंट लिखा गया है, ये पता नहीं छोटा क्यों हो जाता है। ओके सो गाइज ये है रिडंडेंस लॉ या फिर Identity Law. मुझे उम्मीद है कि आपको ये भी समझ में आया होगा। ये मैंने बस याद रखने के लिए कि किस तरीके से ये होता है आप याद रख पाएंगे, इसीलिए मैंने ये आपको बताया है, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहते हैं कि इस ये जो बाकी जो रिमेन बचे हैं, जैसे कि ये, ये और ये और ये, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है और आप चाहते हैं कि मैं इसका एक अलग से वीडियो बना दूं, तो आप कमेंट में नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर आपके लिए ये वीडियो बनाऊंगा। Okay, so thanks for watching.